Press the bell icon on the YouTube app and never.
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat पर। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट और एक बहुत ही मजेदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे pakistan की मशहूर पत्रकार Arzoo kazmi क्यों भारतीय मेजर गौरव आर्या से नाराज और खफा हो गई। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और बहुत मजा आएगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहे। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय Bharat.
तो यही बात जो है वो अब आपको समझने की ज़रूरत है कि pakistan अपनी गलतियों को अब मानने लगा है। ये बहुत बड़ी बात है कि प्राइम मिनिस्टर रहकर, यानी पहले जो प्राइम मिनिस्टर रह चुके नवाज शरीफ साहब ने एकदम ओपनली कैमरास के आगे एक्सेप्ट किया कि हमसे ये गलती हुई है। इसी तरीके से बाकी गलतियां भी pakistan अपनी मानता चला जा रहा है। और मेरा ख्याल है कि थोड़ा सा आपको भी हल्का सा मतलब जगह देनी चाहिए, हल्का सा pakistan को थोड़ी स्पेस दीजिए कि स्पोर्ट्स में कम से कम जो है वो इस किस्म की स्टेटमेंट नहीं आनी चाहिए, और वो भी ऐसे लोगों की तरफ से जिनको बहुत सुना जाता है, जिन्हें बहुत माना जाता है। हिंदुस्तान में तो खैर हैं ही मेजर साहब के बेशुमार फैंस हैं, मगर pakistan में भी उनके बहुत फैंस हैं। और जो कि उनकी, मैंने जैसा कहा कि उनकी ना सिर्फ ये कि उनकी यूट्यूब वीडियोस देखते हैं, बल्कि आ, किसी भी चैनल पर हो वो, चाहे रिपब्लिक Bharat पर हो, चाहे रिपब्लिक वर्ल्ड पर हो, या कहीं भी हो, किसी और के यूट्यूब चैनल पर भी हो, तो वो वीडियोस भी लोग देखते हैं और उसमें बड़े बच्चे बुजुर्ग सभी शामिल हैं जो तारीफ करते हैं और कहते हैं कि इन्होंने बहुत अच्छी बात की। लेकिन अगर आप थोड़ा सा पॉजिटिव बोल लेंगे, आप इतना ज्यादा नेगेटिव नहीं बात करेंगे, तो मेरा ख्याल अच्छा होगा, क्योंकि लोग आपको सुन रहे हैं, लोग आपसे इन्फ्लुएंस भी हो रहे हैं, लोग आप, आपकी बात को फॉलो भी कर रहे हैं। तो थोड़ा सा pakistan को, मैं ये नहीं कह रही अब आप सब शुरू हो जाएंगे कि जी ये देखो जी ये pakistan को जो है इतनी गलत गलत बातें pakistan ने की और ये बैठ के डिफेंड कर रही है। नहीं, मैं डिफेंड नहीं कर रही। अगर मैं डिफेंड कर रही होती ना तो मैं ये कहती कि नहीं pakistan ने ऐसा कुछ किया ही नहीं, लेकिन मैं ऐसा कुछ नहीं कह रही। मैं कह रही हूँ बिल्कुल किया है, गलती हमारी है, सब कुछ हमने किया है, चाहे वो पुलवामा हो और पठानकोट हो, चाहे वो कारगिल हो, चाहे वो मुंबई अटैक हो, सब कुछ pakistan की तरफ से हुआ है। लेकिन अब pakistan को एहसास हुआ है थोड़ा बहुत अपनी गलतियों का, तो उसके ऊपर भी मेरे ख्याल है काम करना चाहिए। वैसे भी आपके जो डिफेंस मिनिस्टर पहले रह चुके राजनाथ सिंह साहब ने तो ये भी कहा था कि अगर pakistan अकेला इन जो टेररिस्ट है या टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन है अगर उनको कंट्रोल नहीं कर पा रहा तो फिर pakistan Bharat से हेल्प ले सकता है। तो आपको चाहिए आप हमें एडवाइस करें, आपको चाहिए आप मिलकर काम करें, इसलिए कि ये अब दोनों कंट्रीज का ही मामला है, दोनों कंट्रीज का ही प्रॉब्लम है, सिर्फ Bharat का नहीं है या सिर्फ pakistan का नहीं है। हमने जो आ, पैदा किए थे सांप, हमने जो पाले पोसे और हमने जिस तरह से टेरर ऑर्गेनाइजेशंस को सपोर्ट किया, अब वो pakistan के गले पड़ चुका है। और अब हमारा हाल ये है कि ना हम उन्हें मार पा रहे हैं, ना हम उन्हें रोक पा रहे हैं। और उसके लिए यकीनन अगर कोई और कंट्री भी हमारी हेल्प करेगी तो हमें ज़्यादा बेहतर तरीके से हम इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाएंगे। मैं ये नहीं कह रही कि सबके माइंडसेट चेंज हो गए हैं, हर एक जो है वो बहुत ही पॉजिटिव सोचना शुरू हो गया। pakistan में ऐसा कुछ नहीं है। pakistan में अभी भी बहुत से ऐसे लोग आपको मिलेंगे जिनका जिहादी माइंड है, अभी भी बहुत से लोग आपको ऐसे ऐसे मिलेंगे जो मुंह पे जो है वो कोई और बात कर रहे होंगे, दिल में कुछ और होगा। ऐसे बहुत से लोग आपको दिखेंगे जिनके अंदर अभी भी हिंदू नफरत है, जो अभी भी किसी हिंदू के साथ बैठ के खाना खाना पसंद नहीं करेंगे, जो उनके साथ किसी त्यौहार पे या उनके किसी फेस्टिवल में शरीक होना पसंद नहीं करेंगे, उनका दिया हुआ कुछ खाना पीना कुछ पहनना पसंद नहीं करेंगे, ऐसे लोग भी आपको मिलेंगे। लेकिन कुछ लोग बेहतरी की तरफ भी जा रहे हैं। तो मेरा ख्याल है कि थोड़ा हमें पॉजिटिव थोड़ा सा सोच लेना चाहिए, बहुत ज्यादा ट्रस्ट मत कीजिए। हम बिल्कुल नहीं कह रहे कि आप ट्रस्ट कीजिए, जाहिर है जितनी चीजें pakistan Hindustan के बीच में हो गई हैं तो उसके बाद ट्रस्ट करना तो फिलहाल बनता ही नहीं है, लेकिन कम से कम थोड़ा सा हम स्पेस दें अपने स्पोर्ट्स के लोगों को कि भाई अगर वो ना pakistan में खेल रहे हैं ना हिंदुस्तान में खेल रहे हैं, वो जाके अमेरिका में खेल रहे हैं और ये वर्ल्ड कप है और वर्ल्ड कप जो होता है उसमें हर टीम को जाना होता है। ये कोई Bharat ने ऑर्गेनाइज नहीं किया है, ये कोई pakistan ने नहीं किया। वैसे तो जिस वक्त Bharat ने, Bharat में भी कुछ टाइम पहले जब मैचेस हो रहे थे तो pakistan की टीम गई थी और उसको welcome भी किया गया था और बहुत अच्छे से रखा भी गया था और साथ ही साथ मैचेस भी हुए थे उस वक्त। तो आपने कोई बात खास बात नहीं की मेजर साहब, लेकिन अब जब अमेरिका में सब कुछ हो रहा है और आपको तो बल्कि इनके अगेंस्ट बात करनी चाहिए थी, I S I S Khorasan के लिए बात करनी चाहिए थी, क्या करनी चाहिए, हो सकता है आप नेक्स्ट वीडियो में बात करें। और आपने बड़ी अच्छी डिटेल विटेल सब कुछ बताई है कि ये कौन लोग हैं, क्या है, किस तरह से अटैक करते हैं, उनका क्या मतलब है। लेकिन बात सारी ये है कि आ, सिर्फ आ, pakistan Hindustan को मैच नहीं खेलना चाहिए वरना वो अटैक कर देंगे, इस किस्म का थ्रेट उन्होंने दिया है। तो आखिर वो कौन लोग हैं जो हिंदुस्तान pakistan को कभी भी पुरसुकून देखना नहीं चाहते? वो कौन लोग हैं जो pakistan Hindustan को हमेशा चाहते हैं कि वो लड़ते ही रहें, एक दूसरे से अलग रहे? वही डिवाइड एंड रूल वाला जो फॉर्मूला है ये कौन अप्लाई कर रहा है हिंदुस्तान pakistan के ऊपर? मैं यही कह रही हूँ कि भाई हर चीज परफेक्ट नहीं है। हमने हरगिज नहीं कहा कि हम लोग तो बड़े ही अच्छे लोग हैं, हम तो बड़े जी फरिश्ते हैं, हम तो बहुत ही नेक लोग हैं। नहीं, हमारे यहाँ बहुत से खराब लोग भी हैं, बल्कि मेजोरिटी शायद ऐसे ही लोगों की है जो और वो पॉजिटिव सोचने के बजाय नेगेटिव सोचा करते हैं, लेकिन कुछ लोग तो पॉजिटिव भी सोच रहे हैं। हमें कोशिश करनी चाहिए, अपना रोल हम प्ले कर सकते हैं। ये और बात है कि हमको इतने स्ट्रांग लोग नहीं है कि हमारे कह देने से जो है वो गवर्नमेंट जो है वो अपनी पॉलिसीज बनाती हो या चेंज करती हो या लोग अपना माइंडसेट चेंज कर लेते हो, लेकिन हमारी बात करने से अगर दो लोग भी कुछ बेहतर सोचने लगे तो मेरा ख्याल है वो भी एक बहुत बड़ी अचीवमेंट होगी हमारे लिए। लेकिन बहरहाल।
मुझे तो खैर बहुत कम लोग सुनते हैं और ज़्यादातर मैं क्या कान बंद करके बैठ जाते हैं जिस वक्त मैं बात करती हूँ। लेकिन ये कि मेजर गौरव को बहुत लोग सुनते हैं और मेजर गौरव को बहुत लोग मानते हैं हिंदुस्तान में भी और pakistan में भी। और आ, मेरा ख्याल यही है कि मेजर साहब को अपना एक जो पॉजिटिव रोल है वो भी प्ले करना चाहिए। बिल्कुल आप pakistan की बुराई करें, pakistan की गलतियां भी गिनवाइए, बार बार बताइए pakistan ने क्या गलत किया, बार बार बताइए कि pakistan से क्या गलत होता रहा है और क्या गलत हो रहा है। लेकिन जहां पर थोड़ा सा आप पॉजिटिव बोल सकते हैं, थोड़ा सा आप ऐसा कर सकते हैं कि ठीक है अगर मैचेस हो रहे हैं तो उसके लिए इतना इशू नहीं है और मैचेस खेलने चाहिए दोनों कंट्रीज को। और वैसे भी हिंदुस्तान तक में pakistan की टीम जाके खेल चुकी है तो फिर अमेरिका में क्यों नहीं। और फिर ये कहना कि नहीं जी स्मगलिंग कर लीजिए, वो स्मगलिंग तो हम पहले ही कर रहे हैं मेजर साहब, क्या बात हो गई, मतलब आपसे ज्यादा कौन जानता है कि ईरान बॉर्डर पे भी हमारे यहाँ स्मगलिंग चल रही है और अफगानिस्तान बॉर्डर पे भी हमारे यहाँ स्मगलिंग चल रही है। तो अब आप अपने लोगों को भी स्मगलिंग की तरफ जो है वो लगा रहे हैं, तो उन्हें सीखने के लिए तो हमारे पास ही आना पड़ेगा ना। और हमारा हमारे पास अगर स्मगलिंग सीखने आएंगे तो फिर या तो pakistan आएंगे या दुबई आएंगे या लंदन आएंगे या अमेरिका आएंगे, ऐसी ही किसी जगह पे जाके हम सिखा सकते हैं ना, मतलब आप कुछ भी कह रहे हैं। लेकिन बहरहाल मुझे सिर्फ यही कहना था कि प्लीज स्पोर्ट्स को अलग रखिए, स्पोर्ट्स लोगों को खेलने दीजिए, उन लोगों को क्रिकेट आराम सुकून से खेलने दीजिए। बल्कि ये बताइए कि ये I S I S Khorasan जो है इसका इलाज क्या है, इन लोगों को किस तरह से काबू किया जा सकता है, इन लोगों को कैसे रोका जा सकता है, इन लोगों को कैसे खत्म किया जा सकता है। क्योंकि बहरहाल ये लोग जो हैं ये किसी के नहीं है, ये मत समझिए कि ये कोई pakistan का ख्याल कर रहे हैं और ये आपका नहीं कर रहे हैं, ये आपका कर रहे हैं, हमारा नहीं कर रहे। ये सभी के लिए नुकसानदेह हैं, ये सभी को नुकसान पहुंचा रहे हैं और इन लोगों का कोई ना कोई इलाज, कोई ना कोई तोड़ होना चाहिए। और यही मैं उम्मीद करती हूँ और I hope कि मेरे सबको बुरा नहीं लगेगा, मैंने इतना बड़ा भाषण दे दिया। वैसे तो मेरे ख्याल वो देखेंगे ही नहीं, I am sure इतने बिजी हैं कि उन्हें मेरी वीडियो देखने का टाइम नहीं मिलेगा। लेकिन बहरहाल जो जो लोग हमें देख रहे हैं मैं उनसे ज़रूर उम्मीद करती हूँ कि थोड़ा सा पॉजिटिव सोचिए। हम लोग अपने आप को, बल्कि पूरा pakistan जो है, हम लोग कोशिश कर रहे हैं कि कुछ बेहतर हो जाए हालात, कुछ हमारे यहाँ से टेररिज्म ख़त्म हो, हमारे पड़ोसी भी हमसे खुश रहें, हमारे चाहे Bharat हो, ईरान हो, अफगानिस्तान हो या चाहे चाइना हो, जित जिस जिसका बॉर्डर भी pakistan से लगता है वो सब pakistan से खुश रहे, pakistan संभल जाए, pakistan को बचने की थोड़ी सी जगह मिल जाए और हमारी इकोनॉमी भी ठीक हो, हमारे लोगों की सोच भी जो है वो थोड़ी पॉजिटिव हो। वैसे तो खैर ये बड़ा मुश्किल काम है, लेकिन फिर भी हम कोशिश कर रहे हैं और हम आखिरी सांस तक कोशिश करते रहेंगे। बस आप लोग जो हमें देख रहे हैं, हम हमें सिर्फ आपकी दुआएं चाहिए, आप आप थोड़ा सा पॉजिटिव सोच लीजिए तो शायद बेहतर होगा। बाकी हाँ, जो गलतियां pakistan ने की हैं हम भी खुल्लम खुल्ला उसको एक्सेप्ट करते हैं, हम भी कहते हैं हाँ की हैं, हम अब उस, उस तरह की बात नहीं करते जो हम टू थाउजेंड में किया करते थे कि नहीं जी हमने तो कुछ किया ही कुछ नहीं है ये। और इसमें जो हम लोग अब चीजें मानने लगे हैं, जो हम हम चीजें गलतियां अपनी मानने लगे हैं, उसमें यकीनन हमारे बहुत से हिंदुस्तानी दोस्तों का हाथ है, हमारे बहुत से हिंदुस्तानी मीडिया का हाथ है और उन लोगों उन लोगों की इन्वॉल्वमेंट है जिन्होंने वाकई में, जो एनालिस्ट आए हमारे पास, जो जर्नलिस्ट आए, जो कई डिफेंस के लोग आए, उन्होंने हमें आईना दिखाया और वो आईना देखकर यकीनन बहुत से पाकिस्तानी जो हैं वो एक बात इस बात को एक्सेप्ट करते हैं और हम इस चीज को ठीक करने की भी कोशिश कर रहे हैं। सिर्फ आप लोगों का थोड़ा सा साथ चाहिए। आप लोग जो है बिल्कुल हमें क्रिटिसाइज करें, हर जगह करें, हमारी छोटी से छोटी बात को लेकर आप हमारे पीछे पड़ जाएं, लेकिन प्लीज थोड़ा सा पॉजिटिव भी सोच लें। यहाँ से मैं चलती हूँ और आ, मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, खुश रहिए। Thank you.
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Arzoo kazmi जी का अंदाज आपको काफी पसंद आया होगा और ये वीडियो आपको काफी मजेदार लगी होगी, जहां पे आपने देखा Arzoo kazmi ने तो अपने गुस्से और नाराजगी का इजहार कर दिया कि क्यों वो Major Gaurav Arya से नाराज है, जहां पे Major Gaurav Arya ने यह कहा था कि Bharat को pakistan के साथ किसी भी तरह के रिश्ते नहीं रखने चाहिए, चाहे वो ट्रेड हो चाहे फिर वर्ल्ड कप में होने वाला Bharat pakistan का क्रिकेट मैच ही क्यों ना हो। तो इसके बारे में आपके क्या विचार हैं, आप अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं और एक बार फिर चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम अपनी लेटेस्ट और इंटरेस्टिंग वीडियोस लाते रहें। और ये वीडियो अगर पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कर दें। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी इंटरेस्टिंग और मजेदार वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.